एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं soultouchgarden से और आपका स्वागत करती हूँ। और ये मैं harsigar के बारे में आपको बता रही हूँ। ये जो harsigar हमारे बहुत धर्म के अनुसार बहुत पवित्र पौधा है, वृक्ष कह लो या पौधा, और ये पाँच फुट का होने वाला है और ये तीन साल से मेरे पास है, जिसने सिर्फ मेरे को पिछले साल ही फूल दिए हैं और इसकी मैंने केयर की, तब इसने मेरे को फूल दिए और मैं बहुत खुश हुई। और फ्रेंड, और ये एक बात और है कि ये हमारी धरती पे आया कैसे, कि श्री कृष्ण जी ने देवी रुक्मणी को ए, एक ही फूल दिया था harsigar का इंद्रलोक से लाके, जिससे सत्यभामा नाराज़ हो गई कि मुझे ये harsigar का पेड़ मेरे आँगन में होना चाहिए, नहीं तो मैं रूठ रूठी रहूँगी। तो श्री कृष्ण जी ने कहा ठीक है ठीक है। फिर वो धरती पर इंद्रलोक से ये पेड़ को लेके आए और सत्यभामा के आँगन में लगा दिया। पर फ्रेंड, ये सत्यभामा के आँगन में फूल खिलते थे, पर रुक्मणी के आँगन में जाके गिरते थे। और फ्रेंड, एक यही एक फूल, इसके फूल ऐसे हैं जो भगवान को गिरे हुए चढ़ते हैं और किसी के गिरे हुए चढ़ते नहीं फूल, इसके फूल गिरे हुए चढ़ते हैं। और फ्रेंड, ये चाहे हम कोई यहाँ नीचे जैसे रात को हम कोई कपड़ा साफ बिछा लें और उसके ऊपर गिर जाएं वो फूल, तो हम उठा सकते हैं, या इसमें क्यारी में गिर जाएं तो हम उठा के भगवान को चढ़ा सकते हैं। और फ्रेंड, एक बात है कि इसको पकड़ के, इसकी स्टेम को पकड़ के हम अपनी शरीर की हमारी थकान दूर होती है और हड्डियों के लिए ये बहुत बेनिफिट है। इसकी पत्तियां जो हैं रफ टाइप की हैं, ये रफ होती हैं इसकी पत्तियां बहुत। और इसकी दो पत्ती भी उबाल कर हम आधा गिलास भी पी लेना इसका अर्क पत्तियों का उबाल के थोड़ा सा, तो ये हमारी आजकल हड्डियों में बहुत प्रॉब्लम है लोगों के, तो ये उसके लिए हमारे लिए बहुत कारगर है। और मैंने इसके लिए ये अब ये तैयारी कर रहे हैं क्योंकि अब ये सर्दी में हमें फूल देने वाला है, इसलिए हमने ये मिट्टी को थोड़ा धूप में डाल दिया और ये सरसों की खली, हल्दी और चाय पत्ती रखी है, ये मैं इसमें डालूँगी। और उसके बाद ये, ये पानी है सब्जियों का, एलोवेरा डाली हुई है इसमें, ये फिर मैं डाल दूँगी पानी। और फ्रेंड, एक बात और है कि इसमें बोन वील वगैरह जो होती है ना, वो जो हड्डियों का चूरा, अंडों का छिलकों का, वो, वो चीज़ इसमें नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि ये पवित्र पौधा है और हमारे घर की एनर्जी को बहुत पॉजिटिव एनर्जी देता है और ये बहुत हमारे लिए शुभ होता है घर में लगाने के लिए।
और फिर अब देखिए, अब इसमें ये डाल रहे हैं। और फ्रेंड, आप जब भी देखोगे मेरे इस गमलों में ये लोहे का कुछ ना कुछ पड़ा रहता है, क्योंकि ये इसको पहले मैं मिट्टी डाल देती हूँ, फिर ऊपर से डाल के थोड़ा थोड़ा ये मिलाती रहूँगी। हल्दी बहुत अच्छी है, अगर हमारे पास कोई फंगिसाइड नहीं है तो ये हम डाल सकते हैं। और इसकी जड़ें मैंने निकाल ली थी, ये देखो, इसको छेड़ा नहीं मैंने ज़्यादा फ्रेंड, क्योंकि ये अभी गर्मी बहुत है इसको, इसलिए मैंने छेड़ा नहीं ज़्यादा। और इसको मैं सरसों की खली का लिक्विड दूँगी दूँगी और सब्जियों का चाय पत्ती धो के, सुखा के धो के, ये देखो इसकी जड़ें निकाल दी थी मैंने काफ़ी सारी। और मैंने ये धूप लगा, लगने के लिए छोड़ दिया था थोड़ा हवा लगने के लिए। और अब, और फ्रेंड ज़्यादा पानी देने से ये देखो फंगस लग जाती है, इसलिए पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही देना चाहिए जब सूख जाए मिट्टी थोड़ी। ये देखिए जड़ बॉन हो रही है, पर मैं अब ये नहीं छेड़ूँगी इसको, क्योंकि अब इसको छेड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है जड़ को, और ये बहुत स्ट्रेस में आ जाएगा। और आज ये मेरी आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो कमेंट करना फ्रेंड। और फिर देखिए अब इन फूलों का कितना हमें खुशी होती है अगर हमारे आंगन में ये फूल खिल जाएं तो। और रुक्मणी और सत्यभामा के वजह से हमारे धरती पे ये पौधा आया, श्री कृष्ण जी लाए खुद इंद्रलोक से, और इसकी हमें बहुत पूजा करनी चाहिए। और दशहरे में, कार्तिक में दीवा जलाना चाहिए, तुलसी, अपराजिता और ये तीन पौधे तो हमारे आंगन में होने ही चाहिए friend. Thank you friend, okay.